नमस्कार फ्रेंड्स, मैं BK.DUTTA, फिलहाल मैं रेलवे स्टेशन में हूँ और खड़गपुर से। अभी आप लोगों को सेवा में मेरा YouTube channel RAILWAY MECHANICAL INFO में आज एक वीडियो आप लोगों को दिखाएंगे, जिस वीडियो में से आप लोगों को सीख पाएंगे कि ये जो LHB COACH है, इस कोच में आप लोग जानते हैं कि जो स्प्रिंग लगा रहता है उस जगह में नेस्टल टाइप का स्प्रिंग होते हैं और कुछ एयर बेलो एयर सस्पेंशन का स्प्रिंग का काम करता है और कुछ डैम्पर यूज़ होते हैं। मतलब डैम्पर बोलने से आईसीएफ में जो बोलते थे वर्टिकल शॉक ऑब्जर्व, ये कुछ डैम्पर है और इसमें सारे शॉक ऑब्जर्व को डैम्पर बोला जाता है। और उस डैम्पर कहाँ कहाँ फिटिंग होता है और वो क्या क्या काम करता है। डैम्पर जो होता है आप लोग जानते हैं कि गाड़ी चलने से जो ऑसिलेशन होता है, तीन किस्म का ऑसिलेशन होता है। एक होता है लॉन्जिट्यूडिनल ऑसिलेशन, दूसरे होते हैं लेटरल ऑसिलेशन, तीसरा होता है वर्टिकली ऑसिलेशन। तो ये तीन ऑसिलेशन को आपको ऑब्जर्व करने के लिए, स्प्रिंग को बचाने के लिए ये सब डंपर यूज़ किया जाता है। लेकिन मैं इस वीडियो में आप लोगों को बताएंगे कि ये जो डैम्पर है कौन सा जगह में कौन सा डैम्पर यूज़ किया गया है, उसका नाम क्या है, और आप लोगों को उसी डैम्पर को ऊपर में मैंने बताएंगे कि कौन सा क्या काम कर रहे हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करना, चैनल को जल्द से जल्द सब्सक्राइब करिए, नया हो तो और जल्द से जल्द सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन बिल्कुल ना दबाने भूलिए। तो चलिए मैं आज इस LHB COACH के हर डैम्पर का आपका क्या काम है इसके बारे में चर्चा करेंगे। तो वीडियो शुरू करने जा रहे हैं, तो देखते रहिए, एंड तक देखेंगे। फ्रेंड्स मेरा पास देखिए दो किस्म के फिएट बोगी है। एक देखिए नेस्टल टाइप के बोस्टर सिस्टम, मतलब सेकेंडरी सस्पेंशन में स्प्रिंग हुआ इनर आउटर, और सामने में देखिए ये हो गया आपका एयर बेलो सिस्टम। तो इसमें फिएट बोगी में आपको डैम्पर यूज होते हैं, आपका प्राइमरी सेक्शन में डैम्पर यूज होता है, सेकेंडरी सस्पेंशन में डैम्पर यूज होता है, और एक डैम्पर एक बोगी में लगा जाता है कि लेटरल डैम्पर जिसको बोले जाता है, वो कहाँ रहता है मैं दिखाएंगे और उसके काम का बारे विचार करेंगे। वर्तमान फिएट बोगी में आपका जो एक LHB COACH में दो फिएट बोगी लगा रहता है, एक फिएट बोगी और उस तरफ में एक फिएट बोगी है। फिएट बोगी में आजकल जानते हैं कि पूरे डैम्पर का यूज़ होता है सभी जगह में। तो डैम्पर कहाँ से, देखिए प्राइमरी सेक्शन में डैम्पर होना चाहिए, सेकेंडरी सेक्शन में डैम्पर होना चाहिए, लेकिन कौन सा डैम्पर कहाँ क्या काम कर रहा है इसके अब जान लीजिए इसके बारे में। तो देखिए ये मेरा देखिए प्राइमरी सेक्शन बोलने से जहाँ आपका एक्सेल रहता है, जहाँ बियरिंग रहता है, यही होता सब गाड़ी का प्राइमरी सेक्शन। और इस जगह में देखिए आपका कंट्रोल आर्म का लोअर पार्ट से लेकर आपका बोगी फ्रेम का ऊपर में एक डैम्पर बैठा है। इस डैम्पर का कितना फोर्स होंगे इसके बारे में मैं एक वीडियो बाद में दे देंगे। इसके लेंथ कितना, फोर्स कितना, काम का ये दूसरा वीडियो में देंगे। लेकिन इस डैम्पर का काम क्या है देख लीजिए। ये जितना भी डैम्पर होता है इसके अंदर में एक हाई डेंसिटी का आपका लुब्रिकेट ऑयल रहता है। ये देखिए डैम्पर यूज होता है। ये जो आपका ऊपर पार्ट है देखिए एक केस है, नीचे पार्ट एक केस है। और ये देखिए स्प्रिंग के कंप्रेस करके रखे हैं और ये स्प्रिंग को आपको सेफ कंडीशन में रखने के लिए और ज़्यादा आपका बम्प नहीं करने के लिए ये आपका वर्टिकल बम्प, बम्प स्टॉप को बचाने के लिए आपका ये डैम्पर यूज़ किया गया है। अगर ये डैम्पर नहीं रहेंगे तो स्प्रिंग थोड़ा फ्री होगा और स्प्रिंग टूटने का उम्मीद ज़्यादा होंगे, क्योंकि स्प्रिंग में जो प्रेशर आ रहे हैं, लोड गिरते हैं, ये आपका इसको एक one type of vertical shock absorber बोलते हैं। और ये शॉक एब्जॉर्बर आपको थोड़ा से ये लोड आपको लेने के बाद में स्प्रिंग में दे देता है। तो स्प्रिंग अगर लोड कम लेते हैं तो बियरिंग भी आपका लोड कम लेंगे और बियरिंग हमारा सुरक्षित रहेंगे, गाड़ी का राइडिंग इंडेक्स अच्छा होंगे। मतलब आपका जो वर्टिकल आपका जो ऑसिलेशन होते हैं वो कम होने का उम्मीद रहेंगे। एक बोगी में इस तरीका के एक, इस तरह में एक और इसके उस तरह में एक एक चार आपका प्राइमरी सस्पेंशन का आपका डंपर मिलेंगे। तो एक कोच में कितना हो गया, इस तरफ चार और उस तरफ चार, प्राइमरी सस्पेंशन डंपर आपका आठ हो गया। इसके बाद में मैं आते हैं सेकेंडरी सस्पेंशन में जो डंपर दिख रहा है, ये एक डंपर दिख रहा है आपका एक वाई शेप का साथ में, ये बॉडी का साथ में कनेक्ट हुआ और देखिए ये बॉगी फ्रेम का साथ में कनेक्ट हुआ।
और एक बॉगी फ्रेम का साथ में देखिए और एक डंपर, वर्टिकल डंपर बोस्टर का साथ में कनेक्ट हुआ। तो ये जो आपका बॉडी का साथ में और बोगी का साथ में कनेक्ट हुआ, ये देखिए हॉरिजॉन्टल टाइप का लग रहे हैं, इसको बोलते हैं यो डंपर। एक बोगी में एक इस तरफ इधर लगा हुआ और एक उस तरफ लगा होंगे, और एक कोच में उस तरफ में दो, मतलब चार आपका इस तरीके के यो डंपर मिलेंगे। इसके अंदर में भी हाई टें-, हाई डेंसिटी के आपका लुब्रिकेशन रहता है। ये क्या काम करता है, ये आपका गाड़ी को जो घुमाते हैं कर्वेचर में, आपको थोड़ा आगे पीछे करते हैं, ये, ये और उस तरफ वाला जो डैम्पर है ये कंप्रेस करते हैं, जहाँ जिस तरफ मोड़ेंगे ये कंप्रेस करेंगे और खुलते हैं। खोल के ये क्या करते हैं, राइडिंग इंडेक्स, मतलब आपका जो साइड टू साइड जो राइडिंग इंडेक्स होता है, मतलब लेटरल जो बाम स्टॉप के बारे में आपको ये सहयोग करते हैं। जब गाड़ी आपको कर्वेचर में जाएंगे तो ये आपका अगर नहीं रहेंगे तो आपका ऑसिलेशन बढ़ सकता, तो ये एक आपका ऑसिलेशन कम करने के लिए होता है। और गाड़ी को आपको नियम का अनुसार एक आपको जैसे नाव चलता है उस तरीके के आस्ते आस्ते घुमाते हैं। और इस पोर्शन में देखिए ये जो डैम्पर लगा है बोस्टर का साथ में, ये आपका बोगी फ्रेम का साथ में इस डैम्पर का काम है। ये जो स्प्रिंग है देख रहे हैं, ये एयर बेलो में होने दीजिए चाहे, और इसमें आपका नेशनल टाइप कॉयल स्प्रिंग में होने दीजिए, सभी जगह में लगते हैं। और ये इसका काम है, ये जो स्प्रिंग होता है, स्प्रिंग का ऊपर में प्रेशर कम आने के लिए और स्प्रिंग को बचाव करने के लिए। आप देख सकते हैं दो स्प्रिंग अंदर में, एक इनर स्प्रिंग आउटर स्प्रिंग, और इसको बोस्टर स्प्रिंग भी बोला जाता है। और सेकेंडरी सेक्शन आपका एक कोच के सेकेंडरी सेक्शन है, बोगी के सेकेंडरी सेक्शन बोले जाते हैं। ये डैम्पर अगर फेल्योर होता तो बोस्टर का ऊपर में आपको जो लोड आते हैं ऊपर से, जो कि पब्लिक जो चढ़ते हैं, ये जो लोड आते हैं ये स्प्रिंग के ऊपर में डायरेक्टली आ जाएंगे, स्प्रिंग टूटने का उम्मीद ज़्यादा होता है। इसलिए अगर ये डैम्पर सही से लोड नहीं ले पाया, शॉक एब्जॉर्बर का काम नहीं कर पाया, तो स्प्रिंग टूट, टूटने का उम्मीद रहेंगे, और नहीं तो वर्टिकली जो बम्प होंगे मतलब ऑसिलेशन ज़्यादा बढ़ जाएंगे। तो इस वर्टिकल डंपर जो सेकेंडरी सस्पेंशन का है, इस तरफ एक, उस तरफ एक, और उस बोगी के इस तरफ उस तरफ एक, मतलब आपका प्राइमरी सेक्शन के आठ डंपर हो गया टोटल एक कोच में, और यो डंपर चार हो गया एक कोच में, और आपका सेकेंडरी सस्पेंशन में वर्टिकल डंपर चार हो गया, मतलब आपके सोलह डंपर हो गया। और दो डैम्पर आपका अंदर में है जिसका नाम है लेटरल डंपर। इस बोगी में एक रहेंगे और उस तरफ का बोगी में एक रहेंगे। तो चलिए अभी मैं गाड़ी के अंदर में घुस रहे हैं और इस लेटरल डंपर को दिखाने की कोशिश कर रहे हैं कहाँ बैठा है। अभी देखिए ये लेटरल डंपर अब कहाँ है, ये सामने वाला जो है ये देखिए बोस्टर का साथ में लगा हुआ, और ये देखिए सेंटर ट्रैक्शन जो फ्रेम है इसके साथ में लगा हुआ, और बगल में जो पोर्शन है पी बोर्ड के बगल में देखिए ये लेटरल आपका बाम स्टॉप लगा हुआ। तो इसमें आपको समझ में आ रहा है कि ये जो इस बोगी में लगा है इधर और दूसरा बोगी में ठीक इसका डायगोनल लगा रहेगा। और ये क्या काम कर रहे हैं, ये अगर काम करना छोड़ देंगे, अगर कमजोरी हो जाएंगे तो इस जगह का जो लेटरल बाम स्टॉप है इनके जो मेजरमेंट मैंने बोला है 25 प्लस माइनस फाइव एम एम के, ये आपको डिफरेंस हो जाएंगे, मतलब इसके हिसाब से इस जगह में गैप बढ़ जाएंगे और इसके लिए लेटरल जो आपका ऑसिलेशन बढ़ जाएंगे, मतलब गाड़ी आपका साइड टू साइड बहुत जोर से हिलने लगेंगे। तो यही हुआ लेटरल बम्प स्टॉप को रोकने के लिए और ऑसिलेशन को रोकने के लिए ये लेटरल डंपर। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में आप लोग जरूर समझ पाए होंगे कि एक फिएट बोगी मतलब LHB COACH में कितने किस्म के डैम्पर रहते हैं और उस डैम्पर क्या काम करते हैं, अगर वो डैम्पर नहीं रहते हैं तो क्या प्रॉब्लम हो सकते हैं और उनके जो क्लियरेंस कहाँ होते हैं, किस काम के लिए होते हैं। तो चलिए इस वीडियो को अगर अच्छा लगे तो लाइक दीजिए, कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए कुछ जानकारी रहने से। चैनल पे ना तो चैनल को जल्द से जल्द सब्सक्राइब करिए। तब तक सुस्थ रहिए, सुरक्षित रहिए। Thank you for watching my video and have a good day.